नमस्कार, मैं हूँ अतुल सिंघल। दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आत्मनिर्भर अभियान का नारा दिया है। लोगों से अपील की है कि वो देश को आगे बढ़ाने के लिए आत्मनिर्भर बने, साथ में स्वदेशी को अपनाएं। प्रधानमंत्री जी की इस अपील के बाद पार्टी के कार्यकर्ता, स्वयंसेवक सब इस मुहिम में जुट गए हैं कि कैसे प्रधानमंत्री जी की अपील पर भारत निर्भर अभियान को आगे बढ़ाया जाए। हमारे साथ बाराबंकी की भूतपूर्व सांसद प्रियंका सिंह हैं। प्रियंका जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस कार्यक्रम में।
जी।
क्या आपके पास योजना है?
आत्मनिर्भर।
जी,
मैं एक लाख महिलाओं को इस योजना के तहत मैं जोड़ूं, आत्मनिर्भरता की तरफ मैं उनको मैं एक लाख महिलाओं को मैं जोड़ूं, इसके लिए मैंने बैंकों से लोन दिलाने के लिए और स्वयं सहायता समूह जो है उनके द्वारा जोड़ने के लिए और अपनी पार्टी के द्वारा जो कार्यक्रम चल रहे हैं संगठनात्मक दृष्टि से उसको साथ में जोड़ते हुए हम इस तरफ जा रहे हैं। और ये मेरा विज़न है कि मैं कैसे भी करके एक लाख महिलाओं को हम आत्मनिर्भर बनाएं।
क्या करवाएंगी इन महिलाओं से, क्या करेंगी ये?
अगर मैं अपने संसदीय क्षेत्र की अगर बाराबंकी की मैं बात करूं तो ऐसी कई महिलाएं भी हैं, ऐसे कई भाई भी हैं, किसान हैं, कृषि हैं, जो आलू की खेती बहुत अच्छे से करते हैं, केले की खेती बहुत अच्छे से करते हैं, मेंथा की खेती बहुत अच्छे से करते हैं, मिर्ची की खेती करते हैं।
जी।
तो ये जो खेती है इन सब के माध्यम से एक छोटी छोटी स्मॉल स्केल की इंडस्ट्री अगर लग जाती, जिस प्रकार से माननीय प्रधानमंत्री जी एम एस एम ई पर ध्यान दे रहे हैं कि छोटी छोटी इंडस्ट्री लगे, तो जिस प्रकार से हमारे क्षेत्र में जो खेतियाँ, जो हमारे यहाँ पर जैसे मेंथा की खेती है, आलू की खेती है, हम आलू से चिप्स बनाकर हम उसको स्टोर करके हम उसको चिप्स बनाकर हम उसको बेच सकते हैं।
जी,
हम मेंथा को कई प्रकार में दवाइयों में, सौंदर्यकरण में हम लोग यूज़ करते हैं, दवाइयों में यूज़ करते हैं। तो मेंथा की खेती का जो ऑयल जो तैयार होता है बहुत ही अहम होता है और इन सब चीज़ों में हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जब देश की बनाई हुई चीज़ों को जब ये आगे बढ़ाया जाएगा, वोकल और लोकल, जब लोकल से बनाई हुई चीज़ों को जब हम इस्तेमाल करेंगे तो एक अलग ही उसका वो रहेगा। तो ये मेरा विज़न है कि मैं एक लाख महिलाओं को इसमें मैं जोड़ूं, महिलाएं आत्मनिर्भर हों, तो मैं इस सबको लेकर मैं आगे बढ़ रही हूँ, आगे चल रही हूँ, मैं कदम से कदम मिलाकर मैं सब
तो इस दिशा में अभी तक क्या कार्य किया आपने?
इसमें दिशा में देखिए मैंने अभी बताया कि एक लाख महिलाओं को जोड़ी। इसमें सबसे पहले मैंने जो सरकार की योजनाएं रही, मुद्रा बैंक की योजना रही है, स्टार्टअप योजना रही है, वेंचर कैपिटल फंड रही है, स्टैंड अप इंडिया स्कीम रही है, और इन सब योजनाओं के तहत लोन दिलाकर जिसकी जैसी क्षमता है उस हिसाब से वो लोन ले सकता है। और लोन दिलाने में हम बैंकों से बात करके बिठाकर उनसे हम लोन दिला रहे हैं उनको कि ज़्यादा से ज़्यादा इसमें जब योजनाओं के तहत में जब वो आएंगे, लोन लेंगे, तो उनको काम करने में और छोटे-छोटे कहेंगे कि स्केल पे वो अपनी फैक्ट्री लगाने में या कुछ छोटे छोटे उद्योग डालने में जब उनको सहायता मिलेगी, एक सपोर्ट रहेगा, लोकल के व्यक्ति को ये रहेगा कि हाँ मुझे यो, योजना में लोन मिल सकता है, तो वो निश्चित ही वो उस तरफ आत्मनिर्भरता की तरफ वो बढ़ेगा।
जी। लेकिन बैंकों से लोन मिलना इतना आसान नहीं है।
नहीं, ऐसा भी नहीं है कि मुश्किल है,
जैसी हमारे को सूचनाएँ मिल रही हैं कि बैंक जल्दी से लोन देते नहीं है नए लोगों को या जो वंचित वर्ग के लोग हैं उनको।
आ, ऐसा तो कुछ सुनने ज़रूरत देखिए इस बात का है, विषय यहाँ पर ऐसा हो सकता है जैसा आप कह रहे हैं, ये हो सकता है कि किसी को दिक्कत आई हो, लेकिन ज़रूरत यहाँ पर ये है कि आप कैसा आप लोन लेना चाहते हैं, किस योजना के तहत आप जाना चाहते हैं, तो ये विषय मायने रखता है कि जैसे आप आलू की खेती करते हैं, अब आलू की आपको मशीनें कुछ लगानी है, चिप्स की फैक्ट्री कुछ हमें डालनी है, तो आप मुद्रा योजना में आप नहीं जाएँगे, फिर आप स्टार्टअप में जा सकते हैं, आप वेंचर कैपिटल फंड में आप जा सकते हैं, फूड प्रोसेसिंग में, यस, फूड प्रोसेसिंग में भी आप उसमें आप अपने आप को उसमें कर सकते हैं।
हम्म हम्म। फूड प्रोसेसिंग में भी आपको हम्म।
ज़रूरत है कि हम किस योजना में हमें वो लोन लेना चाहिए, सही तरीके से समय सीमा के रहते हुए अगर हम आवेदन करते हैं तो निश्चित ही उसका लोन भी पास होगा, उसको सहायता भी मिलेगी और जो आत्मनिर्भरता की बात आ रही है निश्चित ही उस दिशा की तरफ एक अहम कदम होगा।
सही तरीके से आवेदन अगर करते हैं, जो महिलाएँ हैं उत्तर प्रदेश की और आपके इलाके की बाराबंकी की, कोई हमारे माध्यम से आप संदेश देना चाहेंगी उनको?
जी। जी, मैं बस इतना ही कहती हूँ आपके माध्यम से भी कि आप ये संदेश को ज़्यादा से ज़्यादा आप पहुँचाएँ। आत्मनिर्भरता ये तभी हो सकती है जब अंतरात्मा इस बात को कहे कि मुझे आगे बढ़ना है,
काम करना है,
काम करना है, मुझे अपने पैरों पे खड़ा होना है और कुछ करना है, देश के निर्माण में मुझे भी अपना एक कण जोड़ना है। इस संकल्प के साथ जब व्यक्ति आगे बढ़ेगा तो निश्चित ही वो चाहे वो एक खेती के पर्पस में हो, चाहे वो एक फैक्ट्री डालने के उस पे हो, चाहे वो एक नौकरी के उसमें हो, या खुद एक किसी के समाज सेवी भाव से वो भाव से जोड़ने से लेकर हो, जब इस विषय पे जब वो जाएगा और मन से अंतर मन से जब वो कहेगा ना कि नहीं मैं हूँ देश का नागरिक और कर सकता हूँ, तो निश्चित ही वो कर ले जाएगा।
बिल्कुल। बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। प्रियंका सिंह रावत जो बाराबंकी से सांसद रही हैं, बड़ा बीड़ा उठाया है कि एक लाख महिलाओं को स्वावलंबी बनाएँगी, आत्मनिर्भर अभियान से जोड़ेंगी, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की एक महत्वाकांक्षी योजना है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि दृढ़ निश्चय होना चाहिए व्यक्ति के मन में, किसी महिला के मन में। अगर वो आगे बढ़ना चाहती हैं, सही मार्गदर्शन ले सकती हैं, आगे उनको सफलता जरूर मिलेगी। हम ये कहना चाहेंगे लोगों से कि अगर किसी भी महिला को, इलाके के किसी भी व्यक्ति को कोई भी मदद चाहिए तो वो प्रियंका रावत जी से संपर्क कर सकता है। कार्यक्रम में आज इतना ही। अगले कार्यक्रम में आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए दीजिएगा इजाज़त। नमस्कार।